आखिर महिलाओं के लिए क्यों जरूरी होता है सेक्स? अक्सर सेक्स से जुड़ी बातें हम यानी महिलाएँ खुलकर नहीं करती हैं। समाज के हिसाब से ऐसी बातें करना एक महिला को शोभा नहीं देता है। सेक्स एक महिला और पुरुष दोनों की ही बेसिक बॉडी नीड होती है। हो सकता है कई लोगों को इसमें इंटरेस्ट ज़रा कम हो, लेकिन जिन्हें सेक्स पसंद होता है वो एक टाइम पर इसके आदी भी हो जाते हैं। जब बात आती है महिलाओं में सेक्स की तो वो अपनी बातें खुलकर नहीं रख पाती हैं। बता दें, सेक्स महिलाओं को स्वस्थ रखने में काफ़ी मदद कर सकता है। सेक्स के दौरान शरीर और मन दोनों को फायदा पहुँचता है। ये शरीर को एक्सरसाइज की तरह काम करने में मदद करता है, जिससे शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य बना रहता है। ये दिल की सेहत, शरीर की ऊर्जा को बढ़ाने में, नींद को बेहतर बनाने में, तनाव को कम करने में और सही तौर पर आनंद के अनुभव करने में मदद करता है। इसके अलावा सेक्स उन लोगों के लिए भी महत्वपूर्ण होता है जो संभोग की समस्याओं से पीड़ित हैं, जैसे कि सेक्स ड्राइव में कमी या तनाव संबंधी मुद्दों से ग्रस्त हैं। इसलिए महिलाओं के लिए सेक्स जरूरी होता है ताकि उनके शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद हो सकता है। इसलिए सेक्स के बारे में सोचने से पहले ये जानना जरूरी होता है कि आपके शरीर और मन के लिए इससे क्या फ़ायदा हो सकता है और आप इसे कैसे संभव तरीके से कर सकती हैं। इस बारे में साइंस तो काफ़ी कुछ कहता है, लेकिन उससे पहले लोगों का ध्यान जाता है समाज की तरफ। समाज के हिसाब से महिलाओं के फिजिकल रिलेशन बनाने के कई अटपटे कारण हो सकते हैं। समाज के हिसाब से सेक्स के बारे में बात करने और सोचने का हक सिर्फ पुरुषों को है, इसलिए महिलाएँ सेक्स सिर्फ अपने पति की सेवा के लिए ही करती हैं, क्योंकि उनके पति को सेक्स करना होता है। समाज के हिसाब से इसका दूसरा कारण ये है कि महिलाओं को सेक्स की जरूरत सिर्फ वंश बढ़ाने यानी बच्चों को पैदा करने के लिए होती है। समाज के हिसाब से अगर कोई महिला को सेक्स की इच्छा रखती है तो वो एक कैरेक्टरलेस महिला है। ऐसी बातें महिलाओं को शोभा नहीं देती है। सेक्स के दौरान महिलाओं में भी कुछ हार्मोन उत्पन्न होते हैं जो उनके स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होते हैं। सेक्स के दौरान महिलाओं में ऑक्सीटोसिन हार्मोन उत्पन्न होता है जो उन्हें खुशी और संतुष्टि का अनुभव करवाता है। इसके अलावा एस्ट्रोजन नामक हार्मोन का स्तर भी बढ़ता है जो महिलाओं के स्तनों और वेजाइना के स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होता है। अक्सर महिलाएँ किसी और के लिए नहीं बल्कि अपनी खुद की खुशी के लिए सेक्स करना पसंद करती है।